उधारन पाँच साधना बैंग से 10,000 रुपे 10 प्रतिशत की वार्षिक दर से 3 वर्ष के लिए उधार लेती है उसे उक्त राशी को अतिरिक्त राशी ब्याज के साथ वापस करना पड़ता है तीन वर्ष के अंत में चक्रुद्धी ब्याज और लोटाई जाने वाली राशी ग्याद कीजिए उधारन पाँच हल प्रश्ट में हमें दिया है कि ली गई राशी कितनी है 10,000 रुपे याने कि यदि हम पहले वर्ष के लिए ब्याज की गढणा करने जाएं तो पहले वर्ष का मूलधन कितना होगा पहले वर्ष का मूलधन हम यदि इसे P1 से वैक्त करें तो हम लिखेंगे 10,000 रुपे इसके बाद यदि हमें पहले वर्ष का ब्याज ग्याद करना हो तो पहले वर्ष का ब्याज बराबर कितना होता है मूलधन, गोनेत दर, गोनेत समय, बटे सो तो यदि मूलधन यहाँ पर है दस अजार रुपए दर कितनी दी गई है प्रश्ट में? दस, समय, क्योंकि हम पहले वर्ष के लिए ग्याद कर रहे है यानि कि एक वर्ष की गढ़ना की जा रही है तो इसे हम लेंगे एक और बटे सो इसे हल कर ले, तो यदि हम सो के पहाड़े से इसे काटे तो सो एकम सो कितनी बार जाएगा? सो बार और सो गुणित दस गुणित एक यानि कि एक हजार रुपए यहां हमें पहले वर्ष का ब्याज प्राप्त हुआ अब प्रशना नुसार हमसे कहा जा रहा है कि उक्त राशी को अतिरिक राशी ब्याज के साथ आपको वापस करना है और अगले वर्ष के लिए हमारा जो मूलधन होगा तो दूसरे वर्ष में जो मूलधन हमको मिलेगा उसमें क्या होगा? कि पिछले वर्ष का ब्याज हमें जोडना पड़ेगा तो दूसरे वर्ष का जो मूलधन है उसे हम किस्त के द्वारा वेक्ट कर सकते हैं? P2 के द्वारा और P2 का मान कितना हो जाएगा? P1 धन पिछले वर्ष का जो ब्याज है याने की 1000 रुपए वो हमें हाँ पर जोडना पड़ेगा तो हम जोड़ देते हैं SI1 को SI1 याने Simple Interest for First Year पहले वर्ष का साधारण ब्याज तो P1 कितना है? अपने P1 कितना लिया हुआ है? 10,000 रुपए और SI1 याने कि ये हमें कितना प्राप्त हुआ है? 1000 रुपए तो P2 हमें मिल गया 10,000 और 1000 को हमने जोड़ा तो हमें मिल गया 11,000 रुपए ये हुआ दूसरे वर्ष के लिए मूल धन चलिए आगे हल करते हैं हमें दूसरे वर्ष के लिए मूल धन P2 बराबर कितना प्राप्त हुआ था? 11,000 रुपए तो अब हम दूसरे वर्ष का साधारान ब्याज भी ग्याद कर सकते हैं अतह दूसरे वर्ष का ब्याज इसे हम किसे वेक्ट करेंगे? SI2 से इसका मान कितना हो जाएगा? 11,000 गुनेत हमारी दर कितनी है? 10 समय क्योंकि हम दूसरे वर्ष के लिए निकाल रहे हैं गड़ना एक ही वर्ष की हो रही है इसलिए एक बटे 100 100 के पहाड़े से इसे हल करेंगे तो हमें कितना मिलेगा? 110 गुणेत 10 गुणेत 1 तो हमारे पास यहाँ पर आगया 1100 याने की 1100 रुपे यह हो गया दूसरे वर्ष का ब्याच अब यदि हमें तीसरे वर्ष के लिए मुल्धन निकालना होगा तो फिर से तीसरे वर्ष का मुल्धन कितना हो जाएगा? हमें 1100 को उसमें फिर से जोड़ना होगा याने की P3 बराबर तीसरे वर्ष का मुल्धन बराबर P2 याने की दूसरे वर्ष का मुल्धन धन जो हमें प्राप्त हुआ है ब्याच SI2 तो P2 का मान रख ले P2 का मान हमारे पास आया था 11,000 रुपे और SI2 हमारे पास है 1100 रुपे कितना मिलेगा ये? 12,100 रुपे तो तीसरे वर्ष का मुल्धन P3 बराबर 12,100 रुपे चलिए आगे हल करते हैं तीसरे वर्ष के लिए हमें मुल्धन P3 बराबर प्राप्त हो गया है 12,100 रुपे तो अब हम तीसरे वर्ष का ब्याज भी ग्याद कर सकते हैं तीसरे वर्ष का ब्याज इसे व्यक्त की एज करेंगे हम SI3 से बराबर मूलधन जो है हमारा 12100 गुनित दर्पुना 10 समय तीसरे वर्ष के लिए गढ़ना हो रही है एक ही वर्ष की गढ़ना कर रहे है एक बटे 100 इसे हल कर ले तो हमें मिलेगा 100 के पहाड़े से हल कीजिए तो ये मिलेगा 121 121 कुनित 10 कुनित एक याने की 1210 रुपए अब यदि हमें कुल भुक्तान की जाने वाली रशी प्रप्त करनी है तो वो कितनी हो जाएगी भुक्तान की जाने वाली राशी बराबर हो जाएगा पी 3 याने की तीसरे वर्ष का मोल धन धन SI3 क्योंकि हमें तीन वर्ष के अंत में जो राशी वापस करनी है उसके बारे में बताना है तो पी 3 कितना है हमारा 12,100 धन SI3 मिला है 1210 रुपए तो फाइनल हमें यहाँ पे मिल लिया 13,310 रुपए तो यह वापस की जाने वाली राशी हुई अब बात कर लेते हैं कुल ब्याज की तो कुल ब्याज कितना हुआ कुल ब्याज बराबर हमारे पास क्या क्या होगा हमें जो ब्याज मिले हैं वे थे SI1 सभी को हमको यहाँ जोड़ना होगा SI2 और धन SI3 तीनो का मान ले लें तीनो का मान हम लिख सकते हैं SI1 हमें कितना मिला था 1000 रुपए SI2 प्राप्त हुआ था 1100 रुपए और SI3 हमारे पास है 1210 रुपए तो कुल ब्याज हुआ 3310 रुपए इस प्रकार भुकतान की जाने वाली कुल राशी हुई 13310 रुपए और कुल ब्याज हुआ 3310 रुपए इस प्रश्ट में हमने देखा कि जब मूल धन 10,000 रुपए दर 10 प्रतिशत वार्शिक और समय 3 वर्ष था तो हमें चक्रविद्धि व्याज कितना प्राप्त हुआ व्याज बराबर हमें मिला है 3310 रुपए अब यदि मूल धन 10,000 हुई हो 10 प्रतिशत की दर यह हो और समय 3 वर्शी हो तो क्या साधारण ब्याज भी इतना ही मिलेगा चलिए करके देखते हैं हम जानते हैं कि साधारण ब्याज बराबर कितना होता है साधारण ब्याज बराबर मूल धन गुणेत दर गुणेत समय बटे सो मूल धन 10,000 दर 10 और समय जो है वो हमारा 3 वर्ष बटे सो यदि इसे हम हल करें सो के पहाड़े से तो सो एकम सो और ये सो बार हमें गुणा करने से 10,000 प्राप्त होता है सो गुणे 10 गुणे 3 यनि कि यहां हमें कितना प्राप्त हो रहा है 3000 रुपे तो समान मूल धन, समान दर और समान समय के लिए चकृद्धी ब्याज हमें प्राप्त हुआ था 3310 रुपे जबकि साधारन ब्याज हमें मिल रहा है 3000 रुपे इसका अर्थ है कि इन दोरों में अंतर होता है चकृद्धी ब्याज का मान समान राशियों के लिए अलग और सधारन ब्याज का मान अलग होता है